हेलो बच्चों, स्वागत है आपके और अपने यूट्यूब चैनल Kanhaiya classes पर। जी हाँ, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप नाभिकीय संलयन किसे कहते हैं, उसका उदाहरण तथा नाभिकीय विखंडन किसे कहते हैं और उसका उदाहरण आप कैसे लिखेंगे। इस वीडियो में हम आपको विस्तार पूर्वक समझाएंगे और लिखना भी बताएंगे कि आप परीक्षा में जाकर कैसे लिखेंगे। अगर आप हमारा वीडियो एक बार पूरा देख लेते हैं तो आप बहुत ही आसानी से नाभिकीय संलयन और उसका उदाहरण तथा नाभिकीय विखंडन और उसका उदाहरण लिख देंगे। तो सबसे पहले हेडिंग डालेंगे नाभिकीय संलयन। इसमें लिखेंगे जब दो या दो से अधिक हल्के नाभिक संयुक्त होकर एक भारी नाभिक का निर्माण करते हैं तो इस प्रक्रिया को नाभिकीय संलयन कहते हैं। तो नाभिकीय संलयन की परिभाषा में लिखेंगे जब दो या दो से अधिक हल्के नाभिक संयुक्त होकर एक भारी नाभिक का निर्माण करते हैं तो इस प्रक्रिया को नाभिकीय संलयन कहते हैं। अब हेडिंग डालेंगे उदाहरण। इसमें लिखेंगे पहला उदाहरण है one H two plus one H two, तो क्या बनेगा one H three plus one H one plus चार दशमलव जीरो एम ई वी ऊर्जा भी निकलेगी। दूसरा उदाहरण है one H three plus one H two, जब इसकी अभिक्रिया कराएंगे तब बनेगा टू एच ई फोर यानी कि हीलियम प्लस न्यूट्रॉन प्लस सत्रह दशमलव छः एम ई वी यानी कि ऊर्जा भी मुक्त होगी। तो बच्चों ये है नाभिकीय संलयन की परिभाषा और उसका उदाहरण। अब अगले डालेंगे नाभिकीय विखंडन। इसमें लिखेंगे जब किसी भारी नाभिक पर न्यूट्रॉन की बमबारी की जाती है तो वह दो समान हल्के नाभिकों में टूट जाता है, तो इस प्रक्रिया को नाभिकीय विखंडन कहते हैं। यानी नाभिकीय विखंडन की परिभाषा है जब किसी भारी नाभिक पर न्यूट्रॉन की बमबारी की जाती है तो वह दो समान हल्के नाभिकों में टूट जाता है, तो इस प्रक्रिया को नाभिकीय विखंडन कहते हैं। अब डालेंगे उदाहरण। इसमें क्या है यूरेनियम बानवे दो सौ पैंतीस प्लस इस पर क्या करेंगे यूरेनियम पर न्यूट्रॉन की बमबारी करेंगे तब यह दो हल्के नाभिकों में टूट जाता है, यानी कि छप्पन बी ए एक सौ चवालीस प्लस छत्तीस के आर नवासी प्लस तीन न्यूट्रॉन प्लस ऊर्जा, साथ में क्या होगी? ऊर्जा भी मुक्त होगी। तो बच्चों, इस वीडियो में हमने आपको बहुत ही आसान शब्दों में नाभिकीय संलयन की परिभाषा, उसका उदाहरण तथा नाभिकीय विखंडन की परिभाषा और उसका उदाहरण बताया है। अगर आप एक बार हमारा पूरा वीडियो देख लेंगे तो आप बहुत ही आसानी से लिख देंगे। आशा करता हूँ कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।